ये कानी है जौन नाम के आदमी के जिसे समुंदर के बीच में एक अंजान बोट मिलती है अब जब वो उसके अंदर जाता है तो उसके साथ क्या-क्या चीज़े होती है इस जानकर आपके होश होड़ जाएंगे कानी शुरू होती है हमारे हीरो जौन से जो अपनी छोटी सी बोट लेकर निकल चुका है फिशिंग करने के लिए लेकिन थोड़ी दूर चलने पर उसे अपनी तरफ फॉग आते हुए देखता है और सामने से बिलकुल अंधिरा हो चुका था उसी अंधिरे में थोड़ी दूर आगे पड़ता है और तब उसे एक बड़ी सी बोट दिखाई देती है उसके पास जाता है और उसके मालिक को बुलाने की कोशिश करता है शायद कोई यहां फस गया हो उसे कोई आवाज नहीं आती मतलब यह बोट लावारिस है वो पहले तो अपनी छोटी सी बोट को बांता है और उसको उपर चल जाता है और फिर बड़ी वाली बोट पर चल जाता है अंदर जाने पर बोट बिलकुल नॉर्मल लग रहे थी वहां जो खाना रखा हुआ था वो भी फ्रेश था मतलब कि इसे जादा टाइम नहीं हुआ है यहां पर खड़े हुए जौन बोट स्टार्ट करने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं होती जिसके बाद वो दूर बीन से आसपास देखता है कि शायद इसका मालिक कहीं आसपास हो और उसे देख जाए पर दूर दूर तक कोई भी नहीं था वो रेडियो पर भी मैसेज कंट्रोल लूम में भीजता है एक अबेंडेंट बोट यहां फसी हुई अगर कोई मुझे सुन रहा है तो प्लीज जवाब दे लेकिन कोई जवाब नहीं आता यह सारी चीज़े करने के बाद वो दुबारा डेक पर जाता है अब वहाँ पहुचर उसके होल शुर जाते हैं क्योंकि उसकी छोटी बोट वहाँ से गाइब थी लेकिन उसने तो अपनी बोट बांध रखी थी तो वो कैसे गाइब हो गई यही सोच कर उसके दिमाग फटने लगता है और यह तो यह बोट बंध है और उपर से उसकी बोट गाइब है अब वो मैप में देखने की कोशिश करता है कि आखिर वो किस जगाँ पर फसा हुआ है पर उसे कुछ भी पता नहीं चलता क्योंकि आस पास सिर्फ पानी ही पानी है इसलिए दोबारा इंजन रूम में जाता है और उसे ठीक करनी की कोशिश करता है दोस्तों उसके चूदे इंजन स्टार्ट हो जाता है तो यहाँ एक चीज उसके साथ अच्छी हुई थी वो एक भर फिर से कंट्रोल रूम से कॉंटाक करनी की कोशिश करता है लेकिन फिर से उसे नाकामी हाथ लगती है अब थोड़ी देर में उसे टॉलेट भी लग जाती है वो सोचता है कि चालो नीचे जाने की क्या जूरत है यहीं उपर टॉलेट कर लेते हैं वो जैसे ही सूसु करने की कोशिश करता है उसे जूर का धक्का लगता है और बोट से गिरने ही वाला था लेकिन सही मौके पर वो रसी पकड़ लेता है और समुंदर में गिरने से बज जाता है अब ये बोर्ट नहीं चाहती कि वो बोर्ट के ऊपर टॉलेट करे और उसे गंदा करे इसलिए शांती से वो नीचे बाथरूम में टॉलेट करने चला जाता है लेकिन यहां एक मुसीबत कम नहीं होई थी कि दूसरी आ जाती है बाथरूम का गेट लॉक हो गया था और खुलन जाएगा और वो फिर से अकेला रह जाएगा इसलिए वो अपनी पूरी ताकत लगा देता है उसे खोलने के लिए उस डोर को लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता अब वो विंडव से बाहर शिप को एक कपला दिखाता है कि शायद वो उसे देखकर रुख जाए लेकिन वो छो मैं ऐसा आता है जब जॉन मर नहीं वाला था लेकिन वो जैसी भी करके उस रसी को अपने गले से निकाल लेता है और मरते मरते बचता है और तब ही वो शिप उसकी चोटी सी बोट से टकराती है और उसे काफी चोटे भी आती है जब वो छीशे में खुद को देखता है तो कि हालत बहुत खराब हो चुकी थी ऐसा लग रहा था कि उसने गल्ती गर्दी इस बोट पर आकर अब और ताकत लगाता है उस गेट को खोलने की लेकिन ऐसा लग रहा था कि किसी ने उसे पकड़ रखा उस डोर को और वो खुलने का नाम नहीं ले रहा था अब जॉन को बोट में कोई इंसान मौझूद है, जॉन रोते वे उस इंसान से रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज मुझे जाने दो, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी डोर नहीं कुलता और वहीं उपर हम देखते हैं कि बोट अपने आप चल रही है, धीरी धीरे अब रात हो लेकिन जॉन बैठे बैठे अकल चुका था, उसकी उंगली आकल गई थी, बोट में कंधे तक पानी भर चुका था, वो बड़ी मुश्किल से ख़़ा होता है, और एक बार फिर कोशिश करता है कि शायद इस बार गेट खुल जाए, इस बार वो पानी के नीशे जाता है कि गेट तो पहले से खुला है, किसी ने गेट को खोल दिया था, वो जोर का द Pokémon देता और उसे तोड़ कर बाहर आ जाता है, वो सबसे पहले तो भागते गए डेक पर जाता है, और खुली हवा में सांस लेता है, वो उसे समझनी आ रहता है कि एक्ष्वल में इस बोर्ट पर हो लेकिन रास्ते के लिए कुछ खाना भी चीए था, तो बोट से कुछ खाने का समान लेता है, और वो अपनी छोटी सी बोट बड़ी वाली बोट से बांद देता है, ताकि उसके साथ साथ वो यहां से निकल सके, लेकिन जैसे वो उस राफ पर बैठता है, वो बोट वहीं खड़ी हो जाती है, बड़ी वाली, बोट हिलने का नाम ही नहीं ले रही थी, ऐसा लग रहा था कि बोट नहीं चाहती कि जॉन यहां से जाए, वो कई घंटे तक उसी राफ पर बैठा रहता है, कि बोट अब चलेगी, अब चलेगी, लेकिन वो चलती नहीं, और जॉन को भी समझा जाता है, कि उसे इस बोट से निकलना होगा, इसलिए वो वापस वो बड़ी वाली बोट पर आ जाता है, और सबसे पहले तो भरेवे पानी को बहा निकालता है, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगेगा, इसलिए वो मोटर को भी ठीक करता है, जिसे तेजी से पानी निकल रहा था, अब बोट में जो जो दिक्का देती, वो उन सभी को ठीक करता है, और उसे टूटी हुए हिस्सों को भी पेंट करता है, ताकि फिर से पानी ना घुसे, सारी चीज़े करने के बाद, वो एक बार फिर से रेडियो से मदद मागने की कोशिश करता है, कि शायद उसकी आवाज कोई सुन ले, बट सामने से कोई जवाब नहीं आदा, तो वो ठक और हार कर डेक पर जाकर बैट जाता है, और मैप में खुद की लोकेशन ढूणने की कोशिश करता है, अब ये सारे काम करने के बाद, वो बोर्ट को स्टार्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन बोर्ट बंद हो चुकी थी, क्योंकि ये बोर्ट सिर्फ अपने आप चलती है, और वो सुचता है कि क्या किया जाए ऐसे समय पर, अब उसे सामने से एक शिप आते वे दिखता है, और वो सीधा पानी में चलांग लगाता है, वो अपनी छोटी राफ को चलाते वो इसके पास जाने लगता है, लेकिन यहाँ आईरनी देखिए, जो बोट अभी तक स्टार्ट नहीं हो रही थी, वो अपने आप चलने लगती है, और सीधा उसी की तरफ आने लगती है, अब वो अपनी राफ से और तेज भागता है, लेकिन वो बोट और तेज स्पीट कर देती है, और वो बस उसे टकरानी वाली थी, कि वो पानी में कूच जाता है, और अपनी जान बचाता है, और उसकी आँखों के सामने से ये वो शिप दूर चली जाती है, अब ये सीन देकर जॉन और हम दोनों समझ जाते हैं, कि ये बोट नहीं चाती, कि वो उसे दूर जाए, और यही सोच कर जॉन पूरे समय पानी में ही गुजार देता है, लेकिन इस पानी में शार्क भी मौजूद है, और सबसे बड़ी मुसीबत है ठंडा पानी, और उसे ना चाती वे भी वापस शिप पर आना पड़ता है, अब वो ठंड की वज़े से काप राता है, इसलिए सीधा नीचे जाकर ब्लैंकेट ओर कर सो जाता है, जब उसकी आँख खुलती है तो बोर्ट बस चले जा रही थे, और उसे पता नहीं था कि वो कहां जा रहा है, वो उपर डेक पर जाने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से वहां का में गेट लॉक हो गया था, वो पूरी तरह से फ्रस्टेट हो चुका था, क्योंकि जब से वो इस बोर्ट पर आया, उसके साथ कुछ न कुछ हुए जा रहा है, तभी उसके नजर बातरूम पर बढ़ती है, जहां से एक रास्ता था, उपर जाने का, वहां से बहाँ निकलने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वहां से एंटरी का रास्ता बंद हो जाता है, मतलब जॉन अप पूरी तरीके से छोटी सी जगा पर फस चुका है, और तभी वो बोट पूरी रफतार से भागना शुरू कर देती है, जॉन इधर से उधर गिरने लगता और उसके सर में हाथ में हर जगा चोटी लगना शुरू हो जाती है, लेकिन तभी बोट की स्पीड इसलो होती है और अब गेट पी खुल जाता है, जब वो बाहर नकलता ह तो बोट एक शहर के पास आकर रुकी थी, जॉन फॉरन भागते हुए किनारे पर जाता और एक आईरन डॉड उठा लेता है, उसे लग रहा था कि कोई आदमी यहीं चुप कर इस बोट को चला रहा है, और उसी ने जॉन को किड्नाप किया, लेकिन बहुत देर चान बीन कर आ रही है, और वो बोट फिर से अपने नए शिकार पर निकल चुकी थी, जॉन उस जुगा की सबसे उपर वाली छोटी पर जाता है, और समुंदर को देखता है, और फिर से यहां से बाहा निकलने की कोशिश करता है, लेकिन घूम फिर कर फिर से वहीं आ जाता है, तब तब युदि मैं थैंक यू सो मुच वाचिं, पीस आउट